गुड मॉर्णिंग चिल्रेंड टूडे जोर फर्स्ट किलास मैथमेटिक्स किलास थिरी किलास थिरी के बच्चों ने ये बुक तो खड़ी दे लिया होगा बुक को भी आप लोग पहचानी रहे हैं और यहाँ पर लिखा हुआ है बच्चों किलास थिरी आज मैं फर्स्ट किलास आप लोगों का करवा रही है किलास थिरी देखिए यहाँ पर है राइट इच आप दा फॉलॉइंग नंबर इन वर्ड्स यहाँ पर कुछ नंबर दिया हुआ बच्चों ए से लेके एस तक इसको हम लोगों को वर्ड्स में लिखना है तो बुक में तो कॉलम नहीं है बच्चों तो इसमें अब आप लोग बुक में कॉलम नहीं है तो इसमें इसको मैं कॉपी में करके दिखा रही हूं चलिए देखते हैं यहाँ पर मैंने कॉपी में लिखा है जैसे हैं मैंने कुछ नमबर को लिया है 117 यहां हमनों को वर्ट्स में लिखना है और फिर F नमबर मैं लिया है 717 और H नमबर लिया 919 यह बुक से हैं बच्चो एक्सरसाइज 1 का थो 117 जैसे लिखना है तो वर्ट्स में हम लोग लिखेंगे हैं वान अंडेड़ एंड सेवेंटीन ओके बच्चो सेवेंड़ सेवेंड़ सेवेंटीन है तो सॉरी ऐसी सेवेंड़ एंड़ एंड सेवेंटीन 717 यहाँ मैंने लिख दिया बच्चो आब 919 में आते हैं तो यहां हम लोग लिखेंगे 9100 एंड 19 ओक के बच्चो यह मैंने लिख दिया यह वन नमबर का है two नम में number in figures तो यहाँ पर वर्ट्स मुन लिखा हुआ है उसको figure में लिखना है मैंने शब नमबर को तो नहीं लिया टू का ए जी और एफ का मैं आप लोगों को बता रही हूं 159 तो 159 770 770 ओके बच्चों 316 ट्रीहिएंड़ एंड-ट्रीहिस्टीं इस तरह से हम लोगों ने फिवर हमें इसको लिए फिर पीशिएंड़ राइट नमबर यह फॉन्ड़ नमबर है बच्चों थिरी में हैं आप लोगों का देखिए कंप्लीट इस ओप फॉलॉइंग पैंटर्न पहां लोगों को कम्प् 98 फिर 200 98 के बाद आजाएगा बच्चो 200 सॉरी 300 हो जाएगा 98 के बाद अगर टू नंबर हम जोडते हैं तो यहां 300 हो जाता है 300 के बाद आता बच्चो 302 फिर 304 यहां लिखा हुआ फिर उसके बाद लास्ट नमर आता 306 अब हम मैं आगे फिर बता रही हूं सी नंबर आपनों क यहां 547 यहां 3 नंबर का डिफ्रेंस है बच्चो तो 547 है तो यहां जाएगा 550 फिर 553 है यहां 556 फिर यहां जाएगा 559 फिर यहां 59 से 562 आ गया ओके बच्चो इस तरह से इस कॉलम को भी आप लोग कंप्लीट कर सकते हैं फिर यहां फोर नंबर में बच्चो काउंटिंग बाइट तू राइट नंबर स्वर्म 491 तू 505 यानि यहां पर तू टू नंबर जोडते वे हम लोगों को 505 तक पुराना है जैसे यहां पर जस्ट लाइक हम लोग यहां पर फॉलोईंग पैटर्स बनाए तो उसी के जैसा है इसमें कुछ नंबर को मैंने लिया है बच्च यहां मैं आप लोगों को बता रही हूं देखें काउंटिंग तू राइट नंबर स्वर्म तू नंबर को जोड़ते वे हम लोगों को 491 से 505 तक लिखना है 491 से अगर हम लोग शुरू करते 491 493 495 497 499 499 के बाद आता ओ सॉरी सॉरी 499 के बाद आता बच्चो 500 टू नंबर जोड़ना है तो फिर 503 लास्ट नंबर बच्चो यहां पर दिया हुआ है 505 इस तरह से मैंने टू नंबर को जोड़ते वे 491 से लेकर बच्चो 405 तक लिखना है फिर शिक्स नंबर में बच्चों हम लोग आते हैं यहां पर एकाउंटिंग वाइफ राइट अब इसमें हम नंबर को जोड़ते वे 708 से लेकर 733 तक लिखना है तो यहां पर बच्चों हम लेते हैं 708 इसमें 5 नंबर अगर हम लोग जोड़ते हैं तो 713 फिर इसमें 5 नंबर जोड़ते हैं तो 718 फिर इसमें अगर 500 जोड़ते हैं तो 723 इसमें 5 नंबर जोड़ते हैं तो 733 आ गया है बच्चो इस तरह से हम लोग 5 नमबर जोडते हुए 708 से 733 तक लिख लिए अब यहां 6 नमबर का मैंने 2 नमबर 4 और 6 मैंने बता दिया है अब 5 में बच्चो हो ही है counting by 3 rights number from 881 to 199 मतलब यहां 3 नमबर को जोड़ते हुए हम लोगों को 801 से लेकर 199 तक लिखना है फिर 7 नमबर में counting by 20 right numbers from 791 to 911 यानि यहां 20 नमबर को जोड़ते हुए 791 से सुरू करेंगे 20 नमबर को जोड़ते हुए 911 तक हम लोग को लाना है फिर 8 नमबर में बच्चो write each of the following numbers in each in the expanded form यहां expanded form बच्चो आप लोगों ने तो बहुत 1 किला से ही बनाया होगा यहां 693 है बच्चो तो यहां लिखेंगे 600 पलस 90 पलस 3 ओके बच्चो यहां 771 है तो लास्ट में मैं आप लोगों का लास्ट नमबर बता रहे हुए 700 पलस 70 पलस 7 इसी तरह से आप लोग इस कोलम को भोड़ लेंगे यह exercise 1 है बच्चो पेज नमबर 7 है इस तरह से आप रगो बता दो Romeo शॉडबर टे रहे हुए8 सले बोलस के बच्चों को करे बता है को ल कत मैं आप लोडा़ को छो चाला राउ जिस तरह से पर वेकपिशने शलनके टे वेसे तरह से जूनरे पना वहां 5 kennt रहर से आप यहांवा वेसे घकाझ यहां जहर से चॉर बाए़ तरह – झाल झाल